हेलो फ्रेंड्स, मैं Sushma Kuhad, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही प्यारा सा डिजाइन लेकर आई हूँ। आज मैं आपको डिजाइन बनाना सिखाऊंगी कि ये डिजाइन कैसे बनाया गया है। फ्रेंड्स, ये डिजाइन बनाने में बहुत ही आसान है। इस डिजाइन को आप जेंट्स स्वेटर, बच्चों के sweater, ladies cardigan, jacket, girls top, frock, kurti, cap, baby blanket, poncho, किसी भी प्रोजेक्ट पर अप्लाई कर सकती हैं। सभी प्रोजेक्ट पर ये डिजाइन बहुत ही सुंदर लगता है। इस डिजाइन को बनाने के लिए आपको 19 के मल्टीपल फंदे लेकर 8 फंदे एक्स्ट्रा लेने होंगे, तो ये डिजाइन आपके किसी भी प्रोजेक्ट पर इस तरह से एडजस्ट हो जाएगा। 19 के मल्टीपल देखिए, 19 फंदे गिन लीजिए, फिर से 19, फिर से 19, लास्ट में आपके 8 फंदे होने चाहिए। ये डिजाइन हमारा सीधी साइड से शुरू होता है और 8 सिलाइयों में कंप्लीट हो जाता है। तो चलिए देखते हैं कि ये सुंदर सा डिजाइन कैसे बनाया गया है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, डिजाइन को बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिए हैं 27 फंदे। 19 फंदे एक डिजाइन के लेने के बाद और 8 फंदे इसमें मैंने एक्स्ट्रा लिए हैं। तो फंदे आप अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से डाल लीजिएगा और फंदे डाल के आपको जो भी बॉर्डर बनाना हो बॉर्डर बना लीजिए। किसी प्रोजेक्ट के लिए फंदे बढ़ाने हो तो उल्टी साइड से फंदे बढ़ा लीजिए, सीधी साइड से हमारा ये डिजाइन शुरू हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर मैंने ये चार सिलाइयों में बॉर्डर बनाया है। चार सिलाइयाँ उल्टी उल्टी बनाई तो हमारे पास दो लाइनें आ गई। तो बॉर्डर आप अपने हिसाब से बनाइए। चार सिलाइयों का बॉर्डर बनाने के बाद अब यहाँ से हमारे डिजाइन की पहली सिलाई है। इस डिजाइन को बनाने के लिए हमें दो बेसिक रो बनानी होती हैं। इन सिलाइयों को हम दोबारा रिपीट नहीं करेंगे, ये सिर्फ एक बार जब हमारा डिजाइन शुरू होगा तब हमें बनानी है, उसके बाद हमारी आठ सिलाइयाँ बनती हैं। तो देखिए अभी हम बॉर्डर के बाद पहले दो बेसिक रो बनाएंगे। तो पहला फंदा एज स्टिच है, इसे उतारिए या उल्टा बनाइए। उसके बाद हम एक फंदा और उल्टा बुनेंगे। तो स्टार्टिंग के दो फंदे उल्टे आ गए, धागा पीछे करेंगे, चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन और ये चार। अब हम धागा अपनी तरफ कर लेंगे और पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। फिर हम धागा पीछे करेंगे और पांच फंदे सीधे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। फिर हम धागे को अपनी तरफ करेंगे और पांच फंदे उल्टे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। तो अब देखिएगा ये स्टार्टिंग के दो फंदे छोड़कर चार फंदे सीधे, पाँच फंदे उल्टे, पाँच फंदे सीधे, फिर पाँच फंदे उल्टे। ये हमारा उन्नीस फंदे का डिजाइन बना है। बेसिक रो में यही आपको बार बार रिपीट करना है। देखिए मैं आपको काउंट करके दिखा देती हूँ। ये स्टार्टिंग के दो फंदे छोड़िए, उसके बाद दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, चौदह, सोलह, अठारह, एक, उन्नीस। इसी को आपको बार बार रिपीट करते जाना है। दो फंदे एज स्टिच के छोड़ दीजिए, फिर चार सीधे, पाँच उल्टे, पाँच सीधे, पाँच उल्टे। इसी को बार बार रिपीट करते जाइए। लास्ट में आपके देखिए दो, चार और छः फंदे बचेंगे। इसमें आप धागा पीछे कर लीजिए, चार फंदों को सीधा बनाइए, एक, दो, तीन, चार। अब धागा अपनी तरफ करके लास्ट के दो फंदे उल्टे। तो देखिए जैसे मैंने आपको बताया कि 19 के मल्टीपल प्लस आठ फंदे एक्स्ट्रा लेने हैं, तो दो फंदे तो स्टार्टिंग में आ गए, छः फंदे हमारे लास्ट में बचे। ये हमारे 19 के मल्टीपल से आठ फंदे एक्स्ट्रा होते हैं। अब उल्टी साइड से जो फंदे आपके इधर उल्टे बने वो इधर सीधे, जो इधर सीधे बने वो इधर उल्टे। अब देखिएगा धागा अपनी तरफ रहे, ये हमारा एक फंदा तो आएगा उल्टा एज स्टिच है, इसे आप चाहो तो स्लिप कर लीजिए। धागा पीछे करेंगे, इस एक फंदे को हम सीधा बनाएंगे, ये हमने इधर से उल्टा बुना है। अब धागा अपनी तरफ करके चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन और ये चार। धागा पीछे करेंगे, पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। फिर हम धागे को अपनी तरफ करेंगे और पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। धागा पीछे और पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। अब देखिए स्टार्टिंग का हमारा पहला फंदा एज स्टिच, उसके बाद एक फंदा सीधा। इन दो फंदों को छोड़कर यहाँ से यहाँ तक हमारा 19 फंदे का डिजाइन बना है। देखिए चार उल्टे, पांच सीधे, पांच उल्टे, पांच सीधे। यही डिजाइन आप बार बार रिपीट करते जाइए। लास्ट में आपके छह फंदे बचेंगे। तो देखिए यहाँ पर धागा अपनी तरफ करेंगे, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार। धागा पीछे, ये एक फंदा सीधा और एज स्टिच को हम उल्टा बुन लेंगे। तो ये इस डिजाइन को शुरू करने के लिए हमें दो बेसिक रो बनानी है। आपके जितने भी फंदे हों सेम बनेंगे। अब यहाँ से डिजाइन की पहली सिलाई है, तो पहली सिलाई डिजाइन की आप इसे ध्यान से देखिएगा। इन दो सिलाइयों को हम दोबारा कभी रिपीट नहीं करेंगे, सिर्फ स्टार्टिंग में बनेंगे। एक, और ये दो फंदे आपके उल्टे यहाँ से डिजाइन शुरू हो जाएगा। धागा पीछे करेंगे, इन चार फंदों को हम ट्विस्ट करेंगे। तो इन दो को छोड़कर नेक्स्ट वाले दो फंदों में आगे से सिलाई डालेंगे, इन दो को उतारेंगे और ऐसे पीछे वाली सिलाई पर डाल देंगे। इन दोनों फंदों को हम इसके आगे करेंगे। धागा पीछे है, चारों फंदों को अब हम सीधा बुन लेंगे। यहाँ हमारी जो केबल है ये फंदे ट्विस्ट करने से बनेगी। ये देख लीजिए, ये हो गया। अब हम धागा अपनी तरफ करेंगे और यहाँ पर देखिए एक, दो, तीन और ये चार फंदे उल्टे बनाकर धागा पीछे करेंगे, एक उल्टा और एक सीधा। इन दोनों फंदों को थोड़ा लूज कीजिए, आगे से सिलाई डालकर दो का एक फंदा बना दीजिए। फिर एक फंदा हम और सीधा बनाएंगे। अब यहाँ दो का एक करने से एक फंदा कम हो गया, उसके लिए धागा अपनी तरफ करेंगे और इस एक फंदे को हम सीधा बुन देंगे। तो जाली से फंदा हमारा बढ़ गया, फंदे हमारे बराबर हो गए। फिर धागा अपनी तरफ करके एक फंदा हम सीधा बनाएंगे तो यहाँ जाली से एक फंदा हमने फिर बढ़ा दिया। इस फंदे को हम ऐसे पलट देंगे और बैक साइड से दो का एक करके घटा देंगे, जो बढ़ाया वो हमने घटा दिया। फिर धागा अपनी तरफ एक, दो, तीन और ये चार फंदे उल्टे। आपके जितने भी फंदे हों, ये स्टार्टिंग के दो फंदे छोड़कर यहाँ से यहाँ तक हमारा 19 फंदे का डिजाइन बना है, इसी को आप बार बार रिपीट करते जाइए। और लास्ट में होंगे छः फंदे, चार फंदे की एक केबल बनेगी। तो दो फंदों को छोड़कर नेक्स्ट वाले दो फंदों में आप सिलाई डालिए, इन दो को उतार कर ऐसे पीछे वाली सिलाई पर डाल दीजिए, इनको पलट के आप आगे कीजिए और अब इन चारों फंदों को आप सीधा बुन दीजिए। और अब जो लास्ट के दो फंदे हैं इनको हम उल्टा बुन देंगे। तो देखिए बेसिक रो के बाद डिजाइन की पहली सिलाई कंप्लीट हो गई, दूसरी सिलाई उल्टी साइड पर। जो फंदे आपको जैसे दिखाई दें, सीधे हैं तो सीधे बनाइए और उल्टे हैं तो उल्टे बनाइए। देखिए पहला फंदा एडजस्टीज, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, चार उल्टे, एक, दो, तीन और ये चार। अब हम धागा पीछे करेंगे, एक, दो, तीन और यहाँ चार फंदे हमारे सीधे आ गए। अब धागे को अपनी तरफ कर लेंगे और ये देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात फंदे उल्टे आ गए। फिर धागा पीछे चार फंदे यहाँ सीधे आएँगे। तो यानी आपको जो फंदे जैसे दिखाई दे वैसे ही बनाने हैं। चार सीधे, आपके जितने भी फंदे हों, ये दो फंदे छोड़कर यहाँ तक आपका जो डिजाइन बना इसे बार बार रिपीट करना है। लास्ट में आपके छः फंदे होंगे, चार फंदे आपके ये केबल वाले उल्टे बने बनाए जाएँगे। देखिए चार उल्टे हो गए। फिर ये एक फंदा सीधा और एज स्टिच को हम उल्टा बुन लेंगे। तो ये देखिए डिजाइन की यहाँ पर हमारी बेसिक रो के बाद दो सिलाइयाँ कंप्लीट हो गई। अब आ जाइए तीसरी सिलाई पर। तीसरी सिलाई को ध्यान से देखिए, पहला फंदा एज स्टिच, फिर ये एक फंदा और हम उल्टा बुनेंगे। धागा पीछे, यहाँ से हमारा डिजाइन बनेगा। तो ये केबल वाले चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन और ये चार। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, एक, दो और ये तीन फंदे उल्टे। इसके बाद हम धागा पीछे कर लेंगे, ये उल्टा और ये सीधा, इन दोनों को टाइट हो तो थोड़ा लूज कीजिए। आगे से सिलाई डालकर दो फंदे का एक फंदा बनाइए, फिर एक फंदा ये सीधा, धागा अपनी तरफ कर लीजिए और उसके बाद देखिए एक, दो, तीन। अब यहाँ जो हमने घटाया वो जाली से यहाँ बढ़ गया। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा सीधा बनाएंगे। यहाँ जो जाली से बढ़ाया इस फंदे को पलट देंगे और बैक साइड से दो का एक कर देंगे। तो हमने यहाँ वापस घटा दिया। फिर धागा अपनी तरफ करके एक, दो और ये तीन फंदे उल्टे। तो यहाँ से यहाँ तक जो डिजाइन बना इसी को बार बार रिपीट करते जाइए। लास्ट में हमारे देखिए एक, दो, तीन और ये चार फंदे सीधे और लास्ट के दो फंदे उल्टे। यहाँ हमारे डिजाइन की तीन सिलाइयाँ कंप्लीट हो गई। चौथी सिलाई उल्टी साइड पर। आपको यहाँ पर जो फंदे जैसे दिखाई दें, सीधे हैं तो सीधे और उल्टे हैं तो उल्टे बनाते हुए आप इसकी चौथी सिलाई को कंप्लीट कर दीजिए। तो यहाँ पर हमारे डिजाइन की चार सिलाइयाँ कंप्लीट हो गई। अब देखिए पांचवी सिलाई है और इसकी सीधी साइड है। पांचवी सिलाई को आप ध्यान से देखिए कैसे बनेगी। पहले फंदे को उतारिए या बनाइए, उसके बाद एक फंदा और हम उल्टा बुनेंगे। इन दो फंदे के बाद हमारा डिजाइन बनेगा। धागा पीछे करके चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन और ये चार। धागा अपनी तरफ करेंगे और दो फंदे उल्टे, एक दो, धागा पीछे ले जाएंगे, ये एक उल्टा और एक सीधा। आगे से सिलाई डालेंगे और दो का एक फंदा बना देंगे। तो यहाँ हमारा फंदा कम हो गया, एक फंदा हम और सीधा बुनेंगे। फिर धागा अपनी तरफ करके ये देखिए एक फंदा सीधा बनाया तो यहाँ जाली आ गई जो हमने घटाया, तो एक फंदा बनाया, दो तीन चार और ये पाँच। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, एक फंदे को सीधा बनाएंगे तो यहाँ जो जाली से फंदा बढ़ाया इस फंदे को पलट देंगे और बैक साइड से हम दो का एक फंदा बना देंगे। तो हमारे फंदे बराबर होते जाते हैं, जो घटते हैं वो हमारे बढ़ जाते हैं। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे उल्टे। तो ये दो फंदे छोड़कर यहाँ से यहाँ तक जो डिजाइन बनता है इसी को बार-बार रिपीट कीजिए। लास्ट में चार फंदे ये आपके सीधे आ जाएंगे और ये वाले दो उल्टे। तो पांच सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। छठी सिलाई उल्टी साइड पर आपको जो फंदे सीधे दिखे उनको सीधा बनाइए और जो उल्टे दिखे उनको उल्टा बनाइए। तो ये देखिए छठी सिलाई को मैंने कंप्लीट कर लिया है। अब आज ये इसकी सातवीं सिलाई और सीधी साइड पर। सातवीं सिलाई पर देखिए पहले फंदे को उतारिए या बनाइए, फिर हम नेक्स्ट वाला फंदा भी उल्टा बुनेंगे। धागा पीछे देखिए एक दो तीन और ये चार फंदे सीधे। फिर धागा अपनी तरफ, एक फंदा यहाँ उल्टा आएगा। धागा पीछे करेंगे, ये एक उल्टा और एक सीधा। आगे से सिलाई डालेंगे और दो का एक फंदा बना देंगे, फिर एक फंदा सीधा। अब जो यहाँ घटाया उसके लिए धागा अपनी तरफ करके एक फंदा सीधा बनाया तो जाली से फंदा बढ़ गया। दो तीन चार पाँच छः और यहाँ हमारे सात फंदे बीच में सीधे आ गए। फिर धागा अपनी तरफ करके एक फंदा सीधा बनाया तो यहाँ जाली आ गई। अब इस फंदे को हम पलट देंगे और बैक साइड से दो का एक करेंगे तो यहाँ हमारा कम हो गया, यहाँ हमने बढ़ा दिया। धागा अपनी तरफ करके एक फंदा उल्टा, धागा पीछे और लास्ट में हमारे चार फंदे की जो केबल है ये चार फंदे सीधे आ जाएंगे और ये दो उल्टे। तो ये देखिएगा हमारे डिजाइन की सातवीं सिलाई कंप्लीट हो गई। अब आज ये आठवीं सिलाई और उल्टी साइड पर, यहाँ आपको जो फंदे जैसे दिखे वैसे ही बना दीजिए।
तो आठवीं सिलाई को भी मैंने बना दिया। तो आठ सिलाइयों में हमारा ये डिज़ाइन ओवर हो जाता है। अब इन्हीं आठ आठ सिलाइयों को हमें बार बार रिपीट करना है। तो चलिए आपको नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग और बता देती हूँ ताकि आपको डिज़ाइन को रिपीट करने में कोई दिक्कत ना हो। देखिए, पहला फंदा उतारिए या उल्टा बनाइए, फिर एक फंदा हम और उल्टा बुनेंगे। अब धागा पीछे करेंगे और यहाँ से हमारा डिज़ाइन शुरू हो जाएगा। तो ये दो फंदे छोड़कर नेक्स्ट वाले दो फंदे में आगे से सिलाई डालेंगे। इन दो फंदों को उतार कर बैक साइड वाली सिलाई पर हम ऐसे डाल देंगे। अब ये जो दो हैं, इनको इसके आगे कर देंगे और इन चार फंदों को अब हम सीधा बुन देंगे। ये देखिए, चार फंदे हमने सीधे बुने, केबल हमारी ट्विस्ट हो गई। अब धागा अपनी तरफ़ करके एक, दो, तीन और ये चार फंदे हमने उल्टे बनाए। फिर धागा पीछे करेंगे, इन दो फंदों में आगे से सिलाई डालकर दो का एक फंदा बना देंगे। फिर एक फंदा ये सीधा, धागा अपनी तरफ़ करेंगे, जो फंदा यहाँ घटाया उसके लिए इस एक फंदे को हम सीधा बुन देंगे तो जाली आ गई। फिर धागा अपनी तरफ़ करके एक फंदा सीधा बनाया तो एक जाली और आ गई। इस फंदे को ऐसे पलट देंगे और बैक साइड से दो का एक करेंगे। फिर हमारे देखिए धागा अपनी तरफ़ करके चार फंदे उल्टे आएँगे, एक, दो, तीन और ये चार। ये स्टार्टिंग के दो फंदे छोड़कर यहाँ से यहाँ तक हमारा उन्नीस फंदे का डिजाइन बनता है। इसी को बार बार रिपीट करना है। लास्ट में होंगे छः फंदे, तो चार फंदे की केबल बनेगी। इन दो को छोड़कर इन नेक्स्ट वाले दो फंदों में ऐसे सिलाई डालिए, इन दो को उतार कर पिछले सिलाई पर डालिए, इनको ला के इसके आगे डाल दीजिए और अब इन चारों फंदों को हम सीधा बना देंगे। अब लास्ट वाले जो दो फंदे हैं इनको उल्टा बुन देंगे। तो ये हमारे नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग हो गई है। मैंने नेक्स्ट वाले डिजाइन की आपको एक सिलाई बना के दिखा दी है। उल्टी साइड पर आपको वही करना है। चलिए उल्टी साइड से भी आपको एक बार बता देती हूँ ताकि कोई भी आपको दिक्कत ना हो। देखिए, पहला फंदा आपका एज स्टिच, उसके बाद धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ करेंगे, चार उल्टे, एक, दो, तीन और ये चार। धागा पीछे करेंगे, चार सीधे, एक, दो, तीन और ये चार। अब धागा अपनी तरफ करके ये देखिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात फंदे उल्टे। फिर धागा पीछे, एक, दो, तीन और ये चार सीधे। तो स्टार्टिंग के दो फंदे छोड़कर यहाँ से यहाँ तक एक डिजाइन कंप्लीट हुआ। लास्ट में हमारा देखिए एक, दो, तीन, चार उल्टे, धागा पीछे, एक सीधा और एज स्टिच को उल्टा। तो मैंने ये नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग करके दो सिलाइयाँ बना के दिखा दी हैं। फिर भी कोई दिक्कत आती है तो ये जो हमारी दो बेसिक रो बनी थी उसके बाद हमने आठ सिलाइयाँ बनाई। तो वीडियो को बैक कर लीजिए और डिजाइन को आगे पूरा बना लीजिए। तो फ्रेंड्स, जब आप बार बार इन्हीं आठ आठ सिलाइयों को रिपीट करेंगे तो इस तरह से आपका बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन बनता चला जाएगा। अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आया हो, मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स ग्रुप में इसे शेयर कीजिए। और अगर आप चैनल पर न्यू जुड़े हैं, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कीजिए ताकि आने वाली सभी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकें और आप मेरे चैनल की सारी वीडियो सबसे पहले देख सकें। Thank you.